તો Ahmedabad ખાતે Gujarat પ્રદેશ મહિલા કોંગ્રેસની કારોબારીની બેઠક મળી હતી. આ બેઠકમાં મહિલા રાષ્ટ્રીય અધ્યક્ષ સુસ્મિતા દેવની ઉપસ્થિતિમાં કોંગ્રેસ પ્રદેશ કાર્યાલય પર આ બેઠક યોજાઈ હતી. બેઠકમાં મહિલા કોંગ્રેસના તમામ હોદ્દેદારો ઉપસ્થિત રહ્યા હતા. તેમજ કોંગ્રેસના ચૂંટાયેલા પ્રતિનિધિઓ છેલ્લી ચૂંટણી કરાઈ છે. કોંગ્રેસે ભૂતકાળમાં સ્ત્રી સશક્તિકરણ માટે કરેલ કામો અંગે પણ ચર્ચા કરાઈ હતી.
परंतु आज स्टेट एग्जीक्यूटिव में हमने डिटेल डिस्कशन किया कि किस तरह से हम फिर से ग्रास रूट लेवल में जाके महिला कांग्रेस के संगठन को शक्तिशाली कर सकते हैं। अमित चावड़ा जी और बाकी नेताओं ने, परेश जी और जितने भी नेता थे और हमारे जो महिला नेतागण थे, हमारे दो एमएलए थे हमारे साथ, हमने मिलकर ये निर्णय लिया है कि हम ग्रास रूट में मेंबरशिप के माध्यम से कांग्रेस को और ताकतवर करेंगे और हमारी कोशिश ये रहेगी कि महिलाओं के बीच में जाकर कांग्रेस का जो इतिहास है महिला सशक्तिकरण को लेकर, उसको लेकर महिलाओं के बीच में जाना। वहाँ उन्नाव का गैंग रेप हुआ, उसके बाद उन्नाव की बेटी जब गाड़ी से कहीं जा रही थी उसका एक्सीडेंट हुआ। आज तक वो All India Institute of Medical Sciences में अपनी ज़िंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रही है। आज तक बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में जो प्राइम मिनिस्टर का अपना कॉन्स्टिट्यूएंसी है, लड़कियां सेक्सुअल हरासमेंट एक्ट में जिस प्रोफेसर चौबे को दोषी ठहराया गया है, वहां पर कोई एक्शन नहीं हो रहा है, पर प्रधानमंत्री चुप है। आज शाहजहांपुर जो लॉ स्टूडेंट के साथ भारतीय जनता पार्टी के पूर्व मंत्री चिन्मयानंद ने किया, उस पर भी प्रधानमंत्री चुप है। और आपको पता होगा कि जब तक उन्नाव की बेटी का एक्सीडेंट नहीं हुआ, अमित शाह जी ने सेंगर जो दोषी है उन्नाव के बलात्कार के केस में, उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। इसलिए ये बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी का एक बहुत बड़ा जुमला है। और हमारा ये सवाल है कि बीजेपी के अंदर जिनके खिलाफ बलात्कार का आरोप है, सेक्सुअल हरासमेंट का आरोप है, क्यों प्रधानमंत्री जो बेटी बचाने की बात करते हैं और अमित शाह जी जो खुद गृह मंत्री हैं वो क्यों चुप रहते हैं? इन इश्यूज को लेकर हम महिलाओं के बीच में जाएंगे और कोशिश करेंगे कि वो कांग्रेस से और जुड़े। महिला कांग्रेस अपना मेंबरशिप जो ड्राइव चलेगी उस पर भी जोर देगी और ग्रास रूट से बूथ वाइज महिलाओं का मेंबरशिप करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा राजीव गांधी जी का सेवेंटी फिफ्थ बर्थडे है, महात्मा गांधी जी का हंड्रेड एंड फिफ्टियथ बर्थडे है। जो भी कार्यक्रम पीसीसी करेगी उसके साथ महिला कांग्रेस जुड़ेगी और उसके अलावा राजीव गांधी जी के लिए जो इलेक्टेड जो इलेक्टेड पंचायत में, जिला परिषद में, पार्षद, नगर निगम में या विधानसभा में जो महिलाएं हैं उनको लेकर हम एक बड़ा महिला सम्मेलन आफ्टर दिवाली Gujarat में महिला कांग्रेस के बैनर में पीसीसी के साथ।